ज्यादा सुगबुगाहट थी कि Vedanta की तरफ से भी एक बड़ी रिस्ट्रक्चरिंग का ऐलान होता हुआ दिखाई देगा और वो आ चुका है। दरअसल कंपनी बड़े पैमाने पर अपनी अलग-अलग इकाइयों को डीमर्ज करती दिखाई देगी। ये प्रस्ताव कंपनी बोर्ड के पास भेजेगी और जैसी वो अनुमति मिलेगी ये सिलसिला आगे शुरू होता हुआ दिखाई देगा। लेकिन क्या है ये बड़ा डीमर्जर? कंपनी के जो मौजूदा बिजनेसेस हैं उसको छह इकाइयों में दरअसल बांटने का कंपनी ने फैसला ले लिया है, जिसमें Vedanta होगा, साथ ही साथ एल्यूमिनियम कारोबार अलग, बेस मेटल कारोबार अलग, ऑयल एंड गैस, पावर और स्टील कारोबार, ये अलग-अलग कंपनियां उभर कर आती हुई दिखाई देंगी। कंपनी का इरादा ये भी है कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव तक इनमें से पांच नई इकाइयों को लिस्ट किया जाए। लेकिन शेयर धारकों को देखना यह है कि अगर आपके पास एक Vedanta का शेयर है तो उन दूसरी पांच सब्सिडरीज का एक-एक शेयर आपके हाथ लगता हुआ दिखाई देगा। एफ वाई ट्वेंटी फाइव तक दरअसल कंपनी उम्मीद कर रही है ये पूरी प्रोसेस कंप्लीट होती हुई दिखाई देगी सभी अप्रूवल्स के बाद। लेकिन किस में क्या बिजनेस रहेगा ये समझना बेहद जरूरी है। तो Vedanta जो एग्जिस्टिंग बिजनेस है, जो एग्जिस्टिंग कंपनी है, उसमें हिंदुस्तान जिंक का कारोबार जोड़ा जाएगा, जिसमें कंपनी 65% हिस्सेदारी होल्ड करती है। जो नया सेमीकंडक्टर बिजनेस आने वाला है वो Vedanta का हिस्सा होगा। कंपनी का डिस्प्ले कारोबार और स्टेनलेस स्टील कारोबार सब इस इकाई का हिस्सा रहेंगे। दूसरी इकाई रहेगी एल्यूमिनियम बिजनेस की, जिसमें एल्यूमिनियम कारोबार और साथ ही साथ बालको का इक्यावन परसेंट हिस्सा रहेगा। वहीं अगर बेस मेटल वाली इकाई की बात करें तो डाउनस्ट्रीम कॉपर और जिंक का जो इंटरनेशनल बिजनेस है वो बेस मेटल की इकाई में डाला जा रहा है। यही नहीं, कंपनी ऑयल एंड गैस के तहत हम सब जानते हैं कि इन इंडिया को कुछ साल पहले अक्वायर कर चुकी है, वो इस ऑयल एंड गैस का बिजनेस में हिस्सा रहेगा। स्टील की जो यूनिट है उसमें कंपनी के जो सभी आयरन और एसेट्स हैं और साथ ही साथ ईएसएल स्टील जो लाइबेरिया में कंपनी है, इसके अलावा वेस्टर्न क्लस्टर वाली भी यहां पर दरअसल सिचुएशन स्टील में आती हुई दिखाई देगी। और कंपनी के जो भी कैप्टिव पावर एसेट्स हैं वो पावर बिजनेस का हिस्सा बनते हुए दिखाई देंगे। तो ये छह इकाइयां दरअसल कंपनी की तरफ से उभर कर आएंगी जो इवेंचुअली लिस्ट भी होने वाली है।